दोस्तों मैं आर्यन शर्मा और आप लोग देख रहे हैं aryan online classes. मेरे प्यारे दोस्तों, आज का जो टॉपिक है बहुत ही ज़्यादा ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि आज की इस video में मैं आप लोग को बताऊंगा नर जनन तंत्र के बारे में, ठीक है। और बहुत सारे बच्चे को इस टॉपिक में बहुत सारी जो है कन्फ्यूज़न रह जाता है, अच्छी तरह से समझ में नहीं आता है, ठीक है। लेकिन अगर आप इस video को पूर्णतः देखिएगा तो आपके मन में जो सवाल बनता है, सवाल उठता है, सारा सवाल का जवाब आप लोग को आज मिल जाएगा, ठीक है। बस आप लोग को इस video को शुरू से लेकर अंत तक देखना है, ठीक है। देखो भाई, नर जनन तंत्र जो होता है, ठीक है, बाह्य अंग हो जाता है, लेकिन जो मादा जनन तंत्र होता है वो शरीर के अंदर होता है, लेकिन नर जनन तंत्र जो होता है बाहर होता है, ठीक है। अब यहाँ पे मैंने एक पिक्चर ड्रॉ किया, अब पिक्चर को अच्छी तरह से समझिए, ठीक है। ये जो है नर जनन तंत्र का ये पिक्चर है और आपको इस पिक्चर के माध्यम से संपूर्ण घटना समझा देंगे, ठीक है। अब यहाँ पे आइए, थोड़ा सा मैं इधर आ जाता हूँ ताकि आप लोग को अच्छी तरह से समझा सकूँ। ओके, तो आप लोग सबसे पहले चीज़ याद रखिए, जो नर जनन तंत्र का जो प्रमुख भाग होता है वो वृषण होता है, टेस्टिस, ठीक है, वृषण। अब देखिए वृषण जो होती है, वृषण की संख्या होती है दो, ठीक है। वृषण की जो संख्या होती है दो होती है। ये जो हो गया आपका वृषण हो गया, और ये जो है शरीर के बाहर भाग में लटका हुआ रहता है। सिंपल सी बात समझिए, बाहर लटका हुआ रहता है। अब कहेगा सर कि ये जो है बाहर क्यों लटका रहता है, बहुत सारे बच्चे के मन में जो प्रश्न आ रहा है उसका मैं जवाब दे रहा हूं, क्यों लटका रहता है। तो आप बिल्कुल अच्छी तरह समझिए, जो हमारे शरीर में क्या होता है, टेम्परेचर होता है, गर्मी होता है, लेकिन वृषण में जो है स्पर्म बनता है, शुक्राणु का निर्माण होता है, ठीक है। लेकिन इस गर्मी में ये शुक्राणु का निर्माण नहीं कर पाता है, इसलिए यह शरीर के बाहर में जो है शुक्राणु का निर्माण करता है। अगर शरीर के गर्मी अधिक होता है, इसको जितना चाहिए उससे अधिक होता है, इसलिए, ठीक है, क्लियर हो गया। अब देखिए वृषण के ही अंदर एक और हार्मोन बनता है, टेस्टोस्टेरोन, याद रखना है टेस्टोस्टेरोन। अब देखिए इस हार्मोन का क्या काम है, ठीक है, इस हार्मोन का जो है क्या काम है ये समझ लीजिए। जैसे ये देख रहे हैं हमारे शरीर पे छोटे छोटे बाल आ गया, दाढ़ी आ गया, ठीक है, और जो और सारी चीज़ें हैं, टेंशन नहीं लेना, सारी चीज़ समझाएंगे, ठीक है। आवाज़ जो जैसे बारह साल की उम्र होता है, बारह से तेरह साल की उम्र होता है, तो क्या होता है, आवाज़ हमारा चेंज हो जाता है, यहाँ पे बाल आ जाता है, यहाँ पे बाल आ जाता है, मतलब बहुत जगह जो है बाल आ जाता है, क्लियर है। तो ये जो टेस्टोस्टेरोन हार्मोन है उसी के वजह से होता है। और उसी के वजह से एक और चीज़ होता है, वो क्या चीज़ होता है, सेक्सुअल एक्टिविटीज़, ठीक है। जैसे ये हार्मोन जो है बारह से तेरह साल हो गया, ये हार्मोन अपना काम करना स्टार्ट कर देता है। स्टार्ट कर दिया तो उसके बाद जो है किसी पे भी, मतलब लड़का है तो लड़का जो है इधर उधर ताकना झांकना स्टार्ट कर देगा, मतलब दूसरी लड़की को देखना स्टार्ट कर देगा, उसके मन में जो है वो वाली क्रिया आने लगती है। आपको समझ में आ रही है? आइए और भी सारी चीज़ें मैं आप लोग को समझाऊंगा, टेंशन नहीं लेना है।
तो यहाँ पे वृषण से जो है दो चीज़ें होती है, क्या होता है, एक तो टेस्टोस्टेरोन, एक स्पर्म बनता है। क्लियर हो गया ये चीज़ें, ठीक है। अब देखो भाई स्पर्म की मैं बात कर लेता हूँ, थोड़ा सा आप लोग को कुछ चीज़ें समझाता हूँ। स्पर्म जो होता है, ऐसे बुक वगैरह में दिया रहता है तीन एम एल, तीन एम एल से चार एम एल तक, ठीक है, तीन एम एल से चार एम एल तक जो है स्पर्म निकलता है एक बार में, ठीक है। और ये जो स्पर्म की जो अवधि होती है, अगर मैं बात करूं इसकी अवधि जो होती है, कितनी उम्र होती है, कितनी देर तक ये जीवित रह सकता है, वो होता है 20 मिनट, ठीक है, 20 मिनट। अब 20 मिनट कहाँ पे रहेगा, ये शरीर के बाहर निकलने के बाद, ठीक है, ये सब शरीर से बाहर निकल जाएगा तो ये 20 मिनट जिंदा रहेगा। लेकिन अगर यह गर्भाशय में चला गया तब, वहां पे प्रश्न आ रहा है ना, अगर सर ये स्पर्म जो है गर्भाशय में चला गया तब कितना देर, तो हो सकता है वो 24 घंटा जिंदा रह जाए, एक दिन भी जिंदा रह सकता है। और बहुत सारे जगह पे आपने देखा 7 एम एल तक, ठीक है, 7 एम एल तक, अधिक से अधिक अगर स्पर्म आए तो 7 एम एल आएगा, और 7 एम एल आएगा जिनको उतना पावर रहेगा। बात समझ में आ रही है ना, जिसको जितना क्षमता होता है उतना बन जाता है, लेकिन 7 एम एल अत्यधिक हो गया, ठीक है, उससे अधिक नहीं होगा। तो ये चीज़ें आप लोग को समझ में आ गया, कहीं कोई इसमें दिक्कत? स्पर्म के बारे में समझा दिए, और चीज़ें समझाते हैं। ये जो 7 एम एल होता है, जो स्पर्म निकलता है, वो उसकी जो संख्या की मैं बात करूं 20 लाख से भी अधिक, ठीक है। अब कहेंगे सर कि जो स्पर्म होते हैं वो क्या सभी के जितने भी स्पर्म होते हैं, 20 लाख से अधिक स्पर्म बोल दिए, सभी स्पर्म काम करता है या गर्भाशय में सभी स्पर्म जाते हैं? जी नहीं। अब कौन जाते हैं ये समझिए। स्पर्म की अगर आप लोग पिक्चर देखे होंगे तो ऐसे का बना रहता है, ठीक है, ऐसे के ऐसे करके, ठीक है, ऐसे करके ऐसे करके बना रहता है। तो ये देखिए एक पूंछ कत्ते बढ़ के है, दो तरह के स्पर्म होते हैं, एगो के पूंछ रहता है बड़गर, एगो के पूंछ रहता है छोटगर। जो छोटका वाला जो रहता है, छोटका पूंछ वाला, वो आधे रास्ता में रह जाता है, वो वहाँ तक पहुँच नहीं पाता है। जो जो पहुँच जाता है, बड़ा वाला जो पूंछ वाला रहता है, जिकर बड़ा पूंछ रहता है, तो वो तैरते हुए ऐसे ऐसे करके वो गर्भाशय तक पहुँच जाता है। तो क्लियर हो गया ये सारी चीज़ें भी। अब आते हैं यहाँ पे, ठीक है, बहुत सारी चीज़ें जो है बच्चे के मन में बहुत सारा चीज़ कंफ्यूजन में ही रह जाता है, लेकिन क्लियर करेंगे आज, ठीक है। उसके बाद टेस्टिस के बारे में समझ गए। वृषण जो होते हैं दो होते हैं, टेस्टिस कितने होते हैं? दो होते हैं, ठीक है। अब बहुत सारे बच्चे कहेंगे सर एगो निकाल लिया जाए तो जिंदा रहेंगे? जी बिल्कुल जिंदा रहेंगे, और साथ में ये सारी प्रक्रिया उनके साथ हो सकता है, ठीक है, स्पर्म भी बनेगा। एगो किडनी निकाल लेंगे तो जिंदा रहता है ना जी इंसान, उसी प्रकार से एगो नहीं हो रहा तो काम चल सकता है।
ठीक है। अब आते हैं यहाँ पे अधिवृषण। अधिवृषण का क्या काम होता है, इसको प्रोटेक्ट करना, किसको, वृषण को। अब देखिए ये क्या होता है, कभी कताल क्या होता है, ये वृषण में खेलते समय कूदते समय कहीं से चोट लग जाता है, चोट लग जाता है और चोट लग जाता है तो ये जो है वृषण जाता है फूल, और फूलता है तो लंबा चौड़ा बहुत बड़ा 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 फूल जाता है वृषण। बहुत आदमी का आप लोग देखे भी होंगे, ठीक है, तो बहुत बड़ा बड़ा वृषण हो जाता है। उसका मतलब ये हो गया कि वो उसको बीमारी हो गया, ठीक है। वृषण जब फूल गया तो बीमारी हो गया, बीमारी हो गया तो हाइड्रोसिल वाला बीमारी हो गया। तो डॉक्टर का वो काम होता है, आगे तो मैं डॉक्टर के बारे में नहीं बताऊंगा, लेकिन वो डॉक्टर ऑपरेशन वगैरह करके उनको ठीक कर देता है। तो अधिवृषण क्या करता है, ये अधिवृषण क्या करता है, ये वृषण को प्रोटेक्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें क्लियर हो गया। अब आते हैं यहाँ पे, ठीक है, ये देख लो, ये जो दो नसें जा रही है, दो नली जा रही है, ये क्या है, ये है शुक्रवाहिनी, ठीक है, शुक्रवाहिनी। अभी भैया ये क्या चीज़ है समझिएगा, इस शुक्रवाहिनी है, ये शुक्रवाहिनी है और इसी के द्वारा शुक्राणु, शुक्राणु जो है दूसरे जगह स्थानांतरण होता, मतलब जाता है, ठीक है। अब क्या होता है, अगर पुरुष को नसबंदी करना है, पुरुष महिला नसबंदी करती है अक्सर, लेकिन अगर पुरुष नसबंदी करे तो हई वाला डॉक्टर की करेगा, हई वाला नस को काट के बांध के सिलाई कर देगा, तो इस ये जो है पिता बनने लायक नहीं रहेगा। आपको जानवर से लेके समझाते हैं, एगो होता है बोका, बोकबा, बोतबा या बोकबा बोलता है ओकरा, ठीक है, तो वो होता है। एक होता है पठवा, ठीक है, जिसे हम लोग पालते हैं, बोतबा को छोड़ देता है, इसे सेंट उंट देते रहता है, देखते हैं ना रोड वोड पर जाता होगा तो महकते रहता है, ठीक है। तो वो क्या होता है, जो बोतबा होता है ओकर जो है ई नहीं निकाला जाता, हाइड्रोसिल वगैरह नहीं निकाला जाता, वो फ्री रहता है, जहाँ मर्जी जो कर सकता है। तो बोतबा जैसे बकरिया को देखता है वो चहक जाता है, उनको तंग करने लगता है, समझ में आ रहा है ना। और लेकिन जो पठवा होता है, पठवा जो बकरिया के फैमिली में आता है पठवा, तो ओकर की करता है, हई वाला जो है नसवा काट के निकाल दिया जाता। पहले नस काट देता था, अभी उनका बिरसने निकाल दिया जाता, बिरसन निकाल दिया जाता, उनका ऐच्छिक क्रिया मर जाता है। और जो ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन होता है वो भी जो है अपना काम करना छोड़ देता है, और छोड़ देता है तो वही से दिक्कत हो जाता है। वो पठवा जो है, जो पठवा पालते उलते हैं वो कर मने नहीं जाता इधर उधर। यही सारी क्रिया जो है मनुष्य के साथ भी हो सकती है, समझ में आ रही है। तो मैंने आपको यहाँ तक ये चीज़ें क्लियर करवा दिया, क्या, शुक्रवाहिनी, और ये शुक्रवाहिनी के रास्ते ही, ठीक है, ये शुक्रवाहिनी के रास्ते ही शुक्राशय तक जाता है शुक्राणु। अब वहाँ शुक्राणु का क्या काम है वो मैं आपको बताता हूँ। उससे पहले आप एक ये नली देख लीजिए, ये वाला नली, हई वाला जो नली है, है की करता है, ये किडनी से निकल के आती है, कहाँ में, मूत्राशय में। किडनी से जो है मूत्राशय तक जो पानी को पहुंचाता है, एक तरह से ये मूत्राशय मूत्र थैली है, ठीक है। यहाँ पे मूत्र जो है जमा हो जाता है। जमा होने के बाद जब इनको, जब आदमी को लगता है अब थोड़ा सा पेशाब वगैरह कर लेना चाहिए, तो ये आदमी के ऊपर डिपेंड करता है। जब आदमी का इच्छा हो जाए या प्रेशर आ जाता है तब जाके ये जाके यहाँ से ये निकल जाता है। दूसरी चीज़ है जो ये जो रहते हैं नली होते हैं, एक ही नली होते हैं जिसके रास्ते पेशाब भी निकलता है और उसी के रास्ते हा ये शुक्राणु भी निकलता है, एक ही रास्ते से। तो ये जो होता है शुक्राशय, ये क्या करता है, शुक्राशय जो है यह एक ग्रंथि होता है जिसमें शुक्राणु को पोषण करता है। शुक्राणु को क्या करता है, पोषण करता है। और शुक्राणु जो होता है, शुक्राशय होता है, शुक्राशय में शुक्राशय द्रव पाया जाता है, समझे। शुक्राशय में शुक्राशय द्रव पाया जाता है और शुक्राशय जो है एक ग्रंथि होती है जिसमें शुक्राणु को क्या किया जाता है, पोषण किया जाता है, ठीक है। और जब उसका जरूरत हो जाए तो वो निकल के सीधे यहाँ सीसन के रास्ते से निकल के गर्भाशय में चला जाता है या जैसे भी जाए। तो समझ में आ गया, ये ये भी चीज़ समझ गया। अब यहाँ पे एक और चीज़, प्रोस्टेट ग्रंथि, ठीक है। तो प्रोस्टेट ग्रंथि क्या है, इसमें एक तरल चिपचिपे पदार्थ होता है, जैसे पेशाब नली होता है तो उसको रास्ता से निकल जाता है, चिपचिपे पदार्थ निकलता है, ठीक है। तो अब यहाँ पे कुछ चीज़ें और भी है, तो वो चीज़ क्लियर कर दिए मैंने। जो भी चीज़ था यहाँ पे जो इसके अंतर्गत आता है, एक आ गया यहाँ पे शीशन। शीशन के एक, एक ही नली से पेशाब भी निकलेगा, ठीक है, और शुक्राणु भी निकलता है। तो ये चीज़ें समझ गए, पेशाब भी निकलेगा और शुक्राणु भी इसी रास्ते से निकलता है। शीशन की बात करें तो यह एक बाह्य जनन अंग के रूप में होता है जो नली के द्वारा शुक्राणु को गर्भाशय तक पहुंचाता है। ये पहुंचाने वाला एक तरह से पाइप हो गया, ठीक है, ये पाइप जो है पहुंचा देते हैं, ठीक है। ये बाहर सीधी सी बात है, इसको शुक्राणु के बाहर निकालने का काम करता है। लेकिन महिला की बात करो, महिला के जो है जो भी जनन अंग है वो क्या है, अंदर में है, शरीर के अंदर में ही है। तो ये चीज़ें थी इसमें और इससे ज़्यादा कुछ है ही नहीं। अब बताओ आपके मन में कोई क्वेश्चन रहा तो आप मुझे कमेंट करना भैया कि सर मेरे मन में एक दो सवाल और है, तो आप कमेंट करना, मैं उस पर ज़रूर चर्चा करूंगा, मैं ज़रूर video बनाऊंगा। अब रही बात, यहाँ पे मैंने कुछ चीज़ें लिखा दिया, वो भी मैंने इसलिए लिखाया ताकि पिक्चर समझाने के बाद भी आपको कुछ ना कुछ तो नोट्स चाहिए भाई, तो नोट्स के लिए मैंने लिखा दिया। बाकी पिक्चर में तो सारा चीज़ मैंने क्लियर ही कर दिया। अब देखो क्या यहाँ पे लिखा मैंने, यह जो है यह नर जनन तंत्र का प्रमुख भाग होता है वृषण, ठीक है, और टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन का स्राव होता है और इसकी वृषण की जो संख्या होती है वो दो होती है। क्लियर हो गया। अधिवृषण यह वृषण के ऊपर की संरचना होती है, इसमें शुक्राणु परिपक्व होते हैं। क्लियर हो गया, यही चीज़ मैंने बताया। शुक्रवाहिनी यह वृषण के अधिवृषण में बने शुक्राणु को शुक्राशय तक ले जाता है। ये जो शुक्रवाहिनी वाला जो नली है, ये वाला जो नली जरा काट देने से आदमी हिजरा बन जाएगा, बाप नहीं बन पाएगा, ये वाला नली जो है एकरा कहते हैं शुक्रवाहिनी, मतलब शुक्राणु ले जाने वाला रास्ता को। शुक्राशय के बारे में मैं बता ही दिया, यह एक ग्रंथि होती है जिसमें शुक्राणु जो है क्या होता है, सुरक्षित रहता है, पोषण मिलता है उनको। भैया समझ में आ गया। मूत्रवाहिनी यह मूत्र तथा शुक्राणु को बाहर निकालने की एक नली होती है, ये हो गया आपका मूत्रवाहिनी, ठीक है। और शिशन के बारे में अभी जस्ट बताए, तब बताइए अगर कोई भी एग्जाम में आ जाए, किसी भी चीज़ में आ जाए, इससे रिलेटेड कुछ भी रहे, और ये जो हार्मोन होता है, ये टेस्टोस्टेरोन हार्मोन, इसी से सेक्सुअल एक्टिविटीज़ बढ़ती है, मतलब लड़का लड़की, लड़का जो है लड़की के ऊपर फिदा हो जाते हैं, जैसे बोले फिदा हो गए, ठीक है। तो ये चीज़ें इसी के वजह से होता है। तो बात समझ में आ गया ना भैया। तो यार पसीना पसीना हो गया, थोड़ा पानी पी लेते हैं। हाँ चलिए, अब करना क्या है, video को लाइक कर देना और आपके मन में अगर और कुछ भी कंफ्यूजन हो तो कमेंट करना। उसके बाद जो है हम लोग मादा जनन अंग के बारे में पढ़ेंगे, जनन तंत्र के बारे में पढ़ेंगे, इसके जस्ट video मैं बना दूंगा इसके जस्ट बाद, ठीक है। और इससे कोई रिलेटेड प्रश्न हो तो ज़रूर पूछना, और हाँ video को लाइक कर देना, आपका एक लाइक मुझे मोटिवेट करता है एक नए video बनाने के लिए, इसलिए ज़रूर video को लाइक करें और कमेंट करके अपना राय ज़रूर दें। और मिलते एक नए video को लेकर, और इसी तरह के video चाहिए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को प्रेस करके ऑल कर लीजिएगा, और उसी वक्त कीजिएगा जब आपको समझ में आ जाएगा। तो चलिए ठीक है।